आज सुभा से ही दिली NCR का जो मौसम है बदला बदला हुआ सा था हलके बादल चाय हुए थे धूप नहीं थी तो ऐसे में कही न कहीं अंदेशा है और मौसम विभाग की भविश्चे मारी भी सच साबित होती हुए दिख रही है कि 21 सारे की रात और 22 सारे को बारिश हो सकती ह जिसकी वज़ा से सर्थी की वापसी आनी दिख रही है ऐसे में फिलाल वाल साथ मौसम भाग के बदला बदला मौसम दिख रहा था क्या इसकी पीछे कारण दिख रहा है और वाके एक अच्छी बारिश होने वाली है दिली में फिर से देखेंगे जो यह आप बदला वाल वाँ सम देख रहे हैं मुखिता वेस्टनड डिस्टरवेंस है इसकी वज़े से यह हमारे पास बदला वा दिख रहा है यह हाई क्लाउड है साथी साथ पूरवी हमाई चल रही है जिसकी वज़े से आपका जो air quality है थोड़ी deteriorate हुई है लेकिन चुकि हम लोग उम्मीद कर रहे हैं कि active waste and disturbance है इसमें अच्छी rainfall होने की संभावना है पूरी northwest इंडिया में और साथी साथ पाड़ी इलाकों में और जो दिली NCR का इलाका है यहाँ पर आज रात में और कल सबरे हमारे पास rainfall के उम्मीद है आज रात में हलकी रवारिस होगी और कल हमारे पास moderate category की morning hours में rainfall हो सकती है तो यह कह सकते हैं कि जो pollutant है वो थोड़ी settle down हो जाएंगे और air quality में improvement आएगा हलांकि जो नियुनतम तापमान है जो आज 11 degree centigrade के असपास है वो भी कल हमारे पास 11 के असपास ही बना रहेगा और जब यह western disturbance पास हो जाएगा तो परसर से तापमान में थोड़ी सी ग्राव टाएगी और 24 पचिस तारीक को लगबग यह 60 degree centigrade के असपास होगा यानि जो लोग सोच के बैठे थे कि सर्दिया जा चुकी है धूप आ चुकी है क्योंकि पिछले दिनों तापमान में हमने बढ़ोतरी भी देखी थी तो वापस फिर से रजाई गद्दे निकालने का मौसम आ गया देखिए अभी रजाई गद्दे रखने का टाइम नहीं है आपको यूज करना पड़ेगा उसको और चुकी यह जब एक वेस्टर्ण डिस्टर्वेंस आता है तो उससे पहले खास बात ही होती ही कि हमार टंपरिचर सिग्निफिकेंटली राइस करता है अगर एक्ट्व वेस्टर्वेंस है तो आप देखेंगे बीतो दिनों में मैक्सम टंपरिचर में और मिनिममम टंपरिचर में भी काभी ब्रधी हुई थी और चुकी यह क्लियर इसका इता साथी साथ जो हवाई थी वो हमाय पास उत्री पश्चमी हवाओं की जग़ा पर पूर्वी और दच्छनी पूर्वी हवाई आ रही थी इनकी वज़े से अच्छी सर्दिया हमें देखने को नहीं मिली है कपकपाती जो ठंड वाली सर्दी है वो अब तक महसूस नहीं हुई तो क्या ये जो दौर हम देख रहे हैं वेस्टरन डिस्रबल्स जिससरा से आ रहे हैं रुक रुक कर ये दौर आगे भी ऐसी जारी रहेगा या ये इस ब चार डिग्री सेंटीकेर आसपास काफी दिनों तो बनाता है उसके बाद जो है हमारे पास तापमान या तो नॉर्मल है नॉर्मल से थोड़ा सा ही नीचे तो उतनी ठंड इस साल हमारे पास नहीं पड़ी है और चुकि इसका मुझो मुझ के वज़ा है कि हमारे पास जो एक तो यहां पर तयार हो जाए क्योंकि आज रात और कर सुभा बारिश की भविश्यवारी मौसा में भाग ने कर दी है जिसके बाद फिर से दिली इंसियार में सर्दी की वापसी हो सकती है कैमरमेन कपल के साथ पुजाराठोर शेर्मा टोटल नियोस दिली